करन और प्रीता का हुआ आमना सामना करन जो है प्रीता की जान को बचाता हुआ नजर आएगा वहीं प्रीता करन को देखकर यादाश प्रीता की वापस से आने वाली है वहीं निधी का खेल जो है पूरी तरह से खत्म होने वाला है सीरियल कुंडली भागे में कैसे यहाँ पर आगे बढ़ेगा कहानी और कैसे यहाँ पर यादाश वापस आने के बाद प्रीता जो है क्या कहने वाली है करण को देखकर सारी की सारी बातें आज हम आपको बताने वाले हैं पूरे विस्तार से लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चैनल हिंदुस्तान न्यूस को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले हिंदुस्तान न्यूस को आप सब्सक्राइब करने बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों तो बे और इससे मिलने के लिए पूरी तरह पहुचे गी अब लूत्रा हाूस भो पहुचे की और सबसे पहले जो नज़र जो है वो पढ़ने वाली है किसी और की नहीं बलकी निदी की और निदी जो है अब यहाँ पर वो डर जाएगी और साथी साथ उसके मन के अंदर का डर इस ब जो किया, उसके पूरी तरह से पानी फीर जाएगा और उसका अस्तित्व पूरी तरह से मिट जाएगा ऐसे सोचकर वो आग में पूरी तरह सद staatकेल देगी प्रीता को प्रीतां को मारने की करने वाली है कोशिश ऐसे में आपको बताना चाहते हैं करन की नजर जो है लेकिन क्या यादाश वापस आएगी तो जी हां कुछ समय के लिए ही जरूर लेकिन हां यादाश जो है प्रीता की वापस से आने वाली है लेकिन क्या यादाश जो है वो continue रहेगी तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों जो sources हमें बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि यादाश कुछ सम पूरी तरह से गुसे से लाल पीली होते वे नजर आने वाली है और ना सिर्फ लाल पिली नजर होते वह नजर आएगी, बल्की वो तु करने वाली है कोशिश और भी आगे चल कर किसी भी तरह से प्रीता को जान से मारने की करने वाली है दोस्तो कोशिश. आप यहाँ पर करन जो है प्रीता को देखकर जो है वो भी emotional होता हुआ नजर आएगा और सारे परिवार वालों को तो एक के बाद एक जो है वो hint मिलता ही चाह रहा था प्रीता जो है वो जिन्दा है पहले करन ने देखा फिर उसके बाद मतलब रिशब ने देखा फिर शौरे ने तो देखा ही देखा ये सारी की सारी चीजे पूरी की पूरी बाते जो है वो समझ में आने वाली है तो कितने ज़्यादा आप excited है अप coming एपिसोड के इस ड्रामे थमाके को आप देखने के लिए comment के थूँ आप हमें ये बात जरूर बताएं अगर अभी तक आपने हमार यूटूब चैनल हिंदुस्तान न्यूस को आपने सब्सक्राइब में ही किया है दोस्तों तो सबसे पहले सब्सक्राइब करना ना बुलिए बिलकुल भी